Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 176 है। ये टेस्ट सीरीज यूपीपीएससी पीसीएस के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट 15 प्रश्न है इसमें और इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हो नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। पहला प्रश्न है फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट से। देखिए हर साल चार ग्रैंड स्लैम होते हैं ये टेनिस के। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन और तीसरा होता है विंबलडन और चौथा होता है यूएस ओपन और इसी क्रम में। प्रश्न पूछने के दो तरीके हैं इसमें। मेनली पुरुष एकल का विजेता पूछा जाता है या उपविजेता, और महिला एकल का विजेता या उपविजेता। तो 2024 फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? इन्होंने जीता है, क्या नाम है इनका? Daniil Medvedev, Rafael Nadal, Alexander Zverev, Carlos Alcaraz. Rafael Nadal नहीं है, डेनियल मेदवेदेव नहीं है, इनका नाम है कार्लोस अल्कराज। ये है विजेता और हराया किसको है इन्होंने? उपविजेता का नाम है अलेक्जेंडर जेवेरेव। ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। तो फ्रेंच ओपन जो फ्रांस की राजधानी पेरिस में खेला जाता है, एक टेनिस ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता है जिसे रोलैंड गैरोस के नाम से भी जाना जाता है। और 2024 फ्रेंच ओपन के विजेता, उनकी राष्ट्रीयता और ट्रॉफी का नाम, स्पर्धा है ये पुरुष एकल और विजेता का नाम है कार्लोस अल्कराज। कहाँ के हैं ये? स्पेन के, जहाँ का राफेल नडाल हैं। और हराया किसको है इन्होंने? जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवेरेव को, जो कि उपविजेता है। तो विजेता का नाम कार्लोस अल्कराज और उपविजेता है Alexander Zverev, French Open tennis tournament 2024। अब 2024 फ्रेंच ओपन टेनिस का महिला एकल खिताब किसने जीता? वो जीता है इगा स्विटेक ने। इगा स्विटेक ने। अब प्रश्न पूछ रहा है कि उपविजेता कौन है, मतलब इन्होंने किसको हराया है, किस महिला खिलाड़ी को हराया है इन्होंने। यह है options Martina Hingis, Sania Mirza, Jasmine Paolini, Maria Sharapova. यह है इगा स्वेटेक। इगा स्वेटेक ने, जो कि विजेता हैं फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2024 की, इन्होंने हराया है जैस्मीन पाओलिनी को। Jasmine Paolini, option number C है इसका आंसर। तो हटा दीजिए मार्टिना हिंगिस को, सानिया मिर्जा को, मारिया शारापोवा को। तो फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट महिला एकल का खिताब किसने जीता? इगा स्विटेक। किसको हराया? जैस्मीन पाओलिनी। 2024 फ्रेंच ओपन टेनिस का एकल महिला का खिताब पोलैंड की इगा स्विटेक ने जीता और इटली की जैस्मीन पाओलिनी को हराकर।
देखिए, कल 9 जनवरी 9 जून 2024 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। उससे रिलेटेड कुछ प्रश्न बनाएँगे। नरेंद्र मोदी के अलावा संविधान लागू होने तक, ठीक है, लगातार तीन बार भारत के प्रधानमंत्री कौन रहे? इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई लगातार पूछ रहा है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, अटल बिहारी वाजपेयी। यानी ये दूसरे हैं तो पहले कौन थे वो पूछ रहा है। Pandit Jawaharlal Nehru, option number C है इसका आंसर। क्यों है चर्चा में? 9 जून 2024 को, यानी कल, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा नरेंद्र दामोदर दास मोदी को लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। नई दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में एक समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। वह पंडित जवाहरलाल नेहरू, वह कौन? नरेंद्र मोदी। पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने वाले दूसरे व्यक्ति हैं। और क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं? संविधान लागू होने के बाद चार बार भारत का प्रधानमंत्री बनने का रिकॉर्ड किसके नाम है? बताइए। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ, उसके बाद भारत का प्रधानमंत्री बनने का रिकॉर्ड किसके नाम है? चार बार। Indira Gandhi, option number B है इसका आंसर। तो इंदिरा गांधी भारत की चार बार प्रधानमंत्री, उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ चौरासी में प्रधानमंत्री रहीं वो। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल में गठित केंद्रीय मंत्री परिषद में किस राज्य का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? किस राज्य के मंत्री सबसे ज़्यादा हैं? केंद्रीय मंत्री उत्तर प्रदेश के सबसे ज़्यादा हैं। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश में ग्यारह मंत्री उत्तर प्रदेश से, दूसरे उसके बाद बिहार से आठ मंत्री, फिर गुजरात से छः मंत्री। यूपी का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल के मंत्रिपरिषद में कितनी महिलाओं को शामिल किया गया है? सात, चार, एक, तीन। सात महिलाएँ। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो सात महिलाएँ हैं, कौन कौन सी? निर्मला सीतारमण, अन्नपूर्णा देवी, सावित्री ठाकुर, निम्बूबेन बम्भानिया, रक्षा खड़से खड़से और शोभा करंदलाजे और अनुप्रिया पटेल।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति करते हैं भारत के राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद पिछहत्तर के तहत भारत का राष्ट्रपति जो कि हैं द्रौपदी मुर्मू वर्तमान में प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? आसान सा प्रश्न है, राष्ट्रपति। तो संविधान के अनुच्छेद पिछहत्तर के तहत भारत का प्रधानमंत्री, भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, नौ जून 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने सदस्यों को केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्य के रूप में शपथ दिलाई? तीस मंत्री, बावन मंत्री, बासठ मंत्री, बहत्तर मंत्री। इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी, बहत्तर मंत्री। प्रधानमंत्री सहित कुल कितने मंत्री हैं? बहत्तर मंत्री। नौ जून 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बहत्तर मंत्रियों को शपथ दिलाई। दसवां प्रश्न है, भारत के किस शहर ने खगोल पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली नक्षत्र सभा की मेजबानी की? क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है उत्तराखंड, उत्तराखंड का मसूरी। तो ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड सरकार ने मसूरी में नक्षत्र सभा नाम से अपनी तरह का भारत का पहला खगोल पर्यटन आयोजित किया। पहला खगोल पर्यटन कार्यक्रम एक से दो जून 2024 को मसूरी शहर में आयोजित किया गया और उत्तराखंड पर्यटन विकास बोर्ड ने स्टार स्केप्स कंपनी के सहयोग से मसूरी उत्तराखंड भारत की पहली खगोल पर्यटन नक्षत्र सभा का आयोजन किया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए, तीसरी भारतीय विश्लेषणात्मक कांग्रेस कहाँ आयोजित की गई? तीसरी भारतीय विश्लेषणात्मक कांग्रेस जो आयोजित की गई है वो आयोजित की गई है उत्तराखंड के देहरादून में। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। देखिए, तीन दिवसीय भारतीय तीन दिवसीय तीसरी भारतीय विश्लेषणात्मक कांग्रेस पाँच से सात जून दो हज़ार चौबीस तक उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में आयोजित की गई और इस कांग्रेस का उद्घाटन लद्दाख विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एस के मेहता ने पाँच जून 2024 को किया। ठीक है, पाँच से सात जून तक की हुई है। और तीसरी भारतीय विश्लेषणात्मक कांग्रेस 2024 का विषय क्या है? हरित परिवर्तन में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिका।
अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर बारह पर, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। इक्कीसवां सांगरीला संवाद कहाँ आयोजित किया गया? इक्कीसवां सांगरीला संवाद आयोजित किया गया सिंगापुर में। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। सिंगापुर में इकतीस मई से दो जून 2024 तक। देखिए, एशिया प्रशांत क्षेत्र की प्रमुख रक्षा बैठक सांगरीला संवाद या एशियाई सुरक्षा शिखर सम्मेलन का इक्कीसवां संस्करण दो जून 2024 को सिंगापुर में समाप्त हुआ और सांगरीला संवाद 31 मई से 2 जून 2024 तक सिंगापुर के सांगरीला होटल में आयोजित किया गया। इसमें प्रशांत क्षेत्र, एशिया प्रशांत क्षेत्र और दुनिया के अन्य हिस्सों से सौ से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया। अच्छा, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन अगर बने एग्जाम्स में तो क्या बन सकते हैं? वार्षिक सांगरीला संवाद या एशियाई सुरक्षा शिखर सम्मेलन का आयोजन कौन करता है? तो लंदन स्थित International Institute for Strategic Studies और सिंगापुर सरकार करती है। ठीक है, 2024 कहाँ हुआ? सिंगापुर में हुआ, सांगरीला होटल सिंगापुर के। और पहला सांगरीला संवाद या एशियाई सुरक्षा शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? वर्ष 2002 में। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर तेरह पर। भारत और मंगोलिया के रक्षा मंत्रियों की बारहवीं संयुक्त कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित की गई? भारत और मंगोलिया की है तो ये तो भारत में होगी या फिर मंगोलिया में होगी। मंगोलिया तो कहाँ, उलान बटोर है कैपिटल मंगोलिया की, तो इसका आंसर डी ही है, उलान बटोर मंगोलिया। सोलह से सत्रह मई 2024 को मंगोलिया की राजधानी उलर बट, उलान बटोर में हुई है। देखिए, रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने और रक्षा संबंधों को मजबूत करने के लिए भारत और मंगोलिया के रक्षा मंत्रियों के बारहवें संयुक्त कार्य समूह की बैठक 16 और 17 मई 2024 को मंगोलियाई राजधानी उलान बटोर में आयोजित की गई। रक्षा मंत्रियों की कार्य समूह की जो बैठक है, जिसको बोलते हैं जेड डब्ल्यू जी, हर साल आयोजित की जाती है ये प्रत्येक वर्ष ये बैठक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता 2024 किस स्थान या स्थानों पर आयोजित की जा रही है? नई दिल्ली में, कर्नाटक में, उत्तर प्रदेश और गुजरात या सभी जगह। इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता 2024 सभी जगह है, नई दिल्ली में, कर्नाटक में, उत्तर प्रदेश में, गुजरात में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी।
देखिए, चार दिवसीय देश की सबसे बड़ी कौशल प्रतियोगिता इंडिया स्किल्स 2024 15 मई 2024 को नई दिल्ली में शुरू हुई है और उद्घाटन समारोह जो हुआ वो यशोभूमि द्वारिका नई दिल्ली में आयोजित किया गया। नई दिल्ली में सैंतालीस कौशल प्रतियोगिताएँ हुई, शेष चौदह कौशल प्रतियोगिताएँ कर्नाटक में, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और गुजरात में हुई। ठीक है, याद रखिएगा। अब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन, इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता कितने वर्षों के अंतराल के बाद आयोजित की जाती है? तो यह दो वर्ष बाद आयोजित होने वाला द्विवार्षिक आयोजन है। इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता का आयोजन कौन करता है? तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम करता है। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के अधीन है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 कहाँ आयोजित की गई? विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 ये आयोजित की गई नीदरलैंड के रॉटरडैम में। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 13 से 15 मई 2024 तक रॉटरडैम नीदरलैंड में आयोजित किया गया। और विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन जो है वैश्विक हरित हाइड्रोजन पारिस्थितिक तंत्र में एक प्रतिष्ठित कार्यक्रम है। शिखर सम्मेलन में दुनिया भर से पंद्रह हजार प्रतिभागियों ने भाग लिया, प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इससे रिलेटेड क्वेश्चन कुछ, जैसे कि विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 में स्थापित भारतीय मंडप का उद्घाटन किसने किया वहाँ पर? नवीन एवं नवीकरणीय नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव भूपेंद्र सिंह भल्ला ने किया। और किस मंत्रालय ने विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी में भारत का पहला मंडप स्थापित किया है? वो है केंद्रीय नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। और भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन कब शुरू किया गया था? अगर प्रश्न ऐसे पूछ ले तो भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन 4 जनवरी 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा इसको मंजूरी दी गई थी, तो 4 जनवरी 2022 को। ठीक है, ये चीज़ कहाँ? अपने अपने देशों का रॉटरडैम नीदरलैंड में। तो पंद्रह प्रश्न थे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।